So hey guys, it's Yash here again. Previous video में काफ़ी बातें हो गई थी। We are as a pertain as a thing notches and grabbing बात हो रही थी वहाँ पे। डिडक्टिव लॉजिक की बात होते होते कैसे क्या करना, उससे टाइम बहुत वेस्ट हो जाता है, वेस्ट हो जाता है। अब उससे होना क्या है, अब मैं आपको एक वीडियो बनाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज लॉ ख़त्म हो जाए। मैंने लॉ बताया था क्योंकि पार्ट से रिलेटेड टॉपिक लॉ का है। पिछली बार पार्ट पूछा था, इस बार वो लॉ पूछेंगे। और लॉ, लॉ में जितने भी क्वेश्चन थे जो मैंने बताया था, the way the thing then I am talking about the pandemic of theories and thinkers and the injections of your dilemma with the resortment of this vaccinations called OP Gauba sir books and their thinkers. ठीक है, तो मैं आगे बढ़ता हूँ। मैंने हिस्टोरिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस आपको बता दिया था कि लीगल एवोल्यूशनिज्म से आया था, जहाँ पे हिस्टोरिकल रूल्स को ट्रेस करते क्या करते लीगल आइडियाज़ को लेते हैं वहाँ से। और जो कंटेम्प्रेरी में जो डिबेट्स हुए, जो रूल बनाए गए, जो लॉ बनाए गए, हम उसको सीधे यहाँ पे अडॉप्ट कर देते हैं, एज अ एग्जांपल सेट कर देते हैं। हमने इतना आपसे बताया था। हमने डिडक्टिव लॉ मेथड की बात बताई। डिडक्टिव मेथड में क्या होता है, अरिस्टोटल ने इसको पर्टेन कर दिया था कि जो मेरी थ्योरी ऑफ राइट्स होगा और जो मेरा नोशन ऑफ पॉलिटिक्स होगा उसमें डिडक्टिव मेथड का यूज़ नहीं होगा, ना कोई मैथमेटिकल एप्लीकेशन यूज़ होगा। डिडक्टिव मेथड होता क्या है बाबा? डिडक्टिव मेथड में ये होता है कि कोई चीज़ को एनालाइज करते हैं जनरल से लेके पार्टिकुलर तक। पहले उसका जनरल क्लासिफिकेशन देखते हैं, फिर देखते हैं उसका पार्टिकुलर केस क्या बन रहा है। इसमें कहते हैं आम से विशेष। पहले देखते हैं कि आम आदमी को कैसे ग्रैब करते हैं इस केस में और पार्टिकुलर को कैसे ग्रैब करते हैं, तो इसका लेवल भी बढ़ाते हैं, इसको हम डिडक्टिव लॉजिक कहते हैं। चीफ एक्सपोनेंट हिस्टोरिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस के, हमारा ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, हमको थ्योरी नहीं लिखनी, हमको केवल एमसीक्यू आने हैं एग्जाम में। तो हमको मतलब किससे होना चाहिए, चीफ एक्सपोनेंट से, जो थिंकर्स और ऑथर्स होते हैं, जैसे कि एफ सी सेवेग्नी और Henry Maine, eight seventeen seventy nine to sixty one, eighteen twenty two to eighteen eighty eight. तो जो इनकी बुक्स इंपॉर्टेंट होती है, मैंने बताया था पिछली बार बुक्स के बहुत क्वेश्चन आते हैं। तो जो एफ सी सेवेग्नी से हम लोग बात करते हैं, इनकी एक बुक थी on the vocation of our age for the legislation and jurisprudence. ये बुक आई थी 1814 में, आप याद कर लीजिएगा, इसे रेड कर लीजिएगा। ओपी गौबा सर की जिसके पास बुक है उसको ले लीजिएगा, जिसके पास बुक नहीं है जब तक ये प्रोसेस चल रहा है आप नोट्स बना लीजिएगा। अगर आपको दिक्कत है तो आप कमेंट में करिएगा, मैं आपको पीडीएफ, अ, भेज दूंगा अपने नोट्स की। सेकेंड जो बुक थी हेनरी मैन की, उस बुक का नाम था ancient law, its connection with early history of society, its relation. Early history society relation की बात आ गई, इसका मतलब हुआ कि हिस्टोरिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस यहाँ पे प्रूफ हो गया कि हमने जो थिंकर्स दो बताए इनका रिलेशन हिस्टोरिकल ज्यूरिस्प्रूडेंस से था। ठीक है, आज कोई बात नहीं होगी, कोई मोटिवेशन क्वेट्स नहीं होगा। आपके पास चाहे 5 दिन बचे हों, 6 दिन बचे हों, 4 दिन बचे हों, उससे मतलब नहीं है। मेन है ग्रैब करना टॉपिक को जो इस बार आएगा। अगला टॉपिक है सोशोलॉजिक ज्यूरिस्प्रूडेंस। हमने एनालिटिकल बताया, हिस्टोरिकल बताया, अब आते हैं सोशोलॉजिक ज्यूरिस्प्रूडेंस। तो मेनली सोशोलॉजी ज्यूरिस्प्रूडेंस क्या होता है, जहाँ पे एक सोसाइटी डेवलप होती है, एक सोशल रिलेशन इन्वॉल्व होता है, एक हम लोग ऑर्गेनाइजेशन की थ्योरी बनाते हैं जहाँ पे सब लोग मिल बांट के रहते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, घर बना लेते हैं, एक एक पोल बना लेते हैं, एक एक्सटेंशन कर लेते हैं, एक मोहल्ला बना लेते हैं, तो वो हमारा सोशल आउटपुट है। इसी को सोशल जस्टिस, सोशल लॉ को एक्सप्रेशन करते हैं। तो सोशोलॉजिक जूरिस्प्रूडेंस क्या हुआ, कल मैंने बोला कि जूरिस्प्रूडेंस मतलब क्या होता है कि theory of juristry, theory of law और लॉ को कैसे डिफाइन करना है, उसका मतलब हो गया जूरिस्प्रूडेंस। जब जस्टिस और लॉ एक साथ दोनों मिल गया उससे हम लोग जूरिस्प्रूडेंस कहते हैं, कल मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे सोशोलॉजी मतलब आप समझ ही गए होंगे, जब से अर्बनाइजेशन हुआ, लोग यहाँ से वहाँ आने लगे, तो यहाँ से क्या हुआ कि अर्बनाइजेशन में जो रूरल क्लास से लोग अर्बन में बहुत आ रहे थे, तो वहाँ से लैंड डिग्रेडेशन हो गया, यहाँ से डिफॉरेस्टेशन शुरू हुआ, एफॉरेस्टेशन शुरू हुआ। तो इससे क्या हुआ, एक सोशोलॉजी बन गई, सोसाइटी बन गई। तो जो अर्ली, अर्ली एक्सपोनेंट्स हैं सोशोलॉजिक जूरिस्प्रूडेंस के, वो हैं लुडविग गुम्प्लो, गुम्प्लोविच 1838 टू 1909। कह रहा हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है थिंकर्स भाई, याद कर लो, Ludwig Gumplowicz 1838 to 1909। Second one is Leon Duguit 1859 to 1928। Third is Hugo Krab 1857 1936। Fourth is हमारे जो एक नॉन थिंकर्स हैं इन चारों में से, लुडविग को भी हम लोग जानते हैं, लुडविग कॉम्पिटिटिव गवर्नमेंट में जाते हैं और लास्ट ईयर क्वेश्चन में आ जाता है। लेकिन हम लोग जिसकी बात करते हैं, जिसको हम लोग जानते हैं, वो होता है लास्की, एच जे लास्की, जो हम लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट थिंकर हैं, हम लोग उनको एवोल्यूशन से पढ़ते हैं। इनका टेन्योर था 1893 से 1950। तो एक प्रोमिनेंट थिंकर, एक प्रसिद्ध थिंकर जो है यहाँ पे लास्की साहब हैं। लास्की साहब ने क्या किया था, इन्होंने कंट्रास्ट डाला था एनालिटिकल जूरिस्प्रूडेंस को। एनालिटिकल जूरिस्प्रूडेंस पे कंट्रास्ट डाल के हुए उस थ्योरी को डिफाइन किया इन्होंने सोशोलॉजिकल जूरिस्प्रूडेंस। कहता हूँ ना कि एक पॉलिटिकल थ्योरी में एक वे अडॉप्ट किया जाता है, किसी भी थिंकर को, किसी भी थ्योरी को जो सामने से सेपरेटिस्ट होते हैं उनको धीरे धीरे उनकी थ्योरीज को कुछ भी कुछ क्रिटिक्स करके कुछ नया इन्वॉल्वमेंट ला देते हैं। तो लॉस्की साहब ने एनालिटिकल जूरिस्प्रूडेंस जो मैंने आपको पहले पढ़ाया है उस पर कंट्रास्ट डाल के सोशलिकल जूरिस्प्रूडेंस में कुछ बात की कि जो स्टेट होता है उसको सोर्स ऑफ लॉ नहीं बताना चाहिए। अब इन्होंने बोल दिया कि स्टेट के ये लोग खिलाफ थे, ठीक है। कुछ लोग, मैंने बताया था ना, कुछ लोग लेजिस फेरी होते हैं जो कहते हैं कि स्टेट का इंटरप्रिटेशन नहीं होना चाहिए कॉमन लाइफ पे, कॉमन लोगों में। तो यहाँ पे क्या हुआ, कॉन्ट्रास्ट किया गया। इन्होंने ये बोला कि स्टेट को कोई मतलब नहीं है लॉ बनाने से, स्टेट क्या करना चाहिए, एक एजेंसी होती है केवल कि जो फ्रेम कर सकती है लीगल वैल्यू ऑफ लॉ को, और जो एग्जिस्ट कर रहे हैं वहाँ पे कर सकता है, वो इम्प्यूट करना है, फ्रेम करना है लीगल लॉ को। जो सोर्स ऑफ लॉ होंगे वो हमारे हिसाब से चलने चाहिए, हम उसको बनाएंगे, हम उसको करेंगे। ये कहना था लास्की साहब का। लास्की जो एक लेजिस फेरी थी, एक लिबरलिज्म के जो मास्टर्स कहते हैं, जिनको राइट्स और जस्टिस से पर्टेन करते हैं, उन्होंने ये बात बोली थी 1893 टू 1950, आप डेट याद कर लीजिएगा। तो अब स्पिरिट ऑफ कॉमन लॉ, इनकी एक बुक थी नाइनटीन, 1921 में, पाउंड रॉस्को की इनकी बुक थी, याद करिएगा, पाउंड रॉस्को 1920 बुक में थी the spirit of common law. ये क्वेश्चन पूछ सकता है भाई, ये चारों थिंकर्स के नाम पूछ लेंगे कि who is associated with sociology jurisprudence and who wrote the spirit of common law in which year. 1921 में पाउंड रॉस्को ने लिखा। तो अब हम आगे बात करते हैं, हमारी वीडियोस में पढ़ाई नहीं हो पा रही थी और सब कुछ हो रहा था। अब हम लोग लॉ के अलग चीज़ में आते हैं, जैसे हम लोग कहते हैं सोर्सेस ऑफ लॉ। सोर्सेज मतलब पता है ना कि क्या सोर्स होता है आपके पास। आप लाइफ जी रहे हो तो लाइफ जीने का सोर्स क्या है? आपके पास घर है, आपके पास कपड़े हैं, आपके पास खाना है, तो ये आपका सोर्स हो गया। तो अब लॉ के सोर्स क्या होते हैं? देखिए लॉ एक क्या होता है, एक कमांड होना चाहिए स्टेट का या कंट्री का। इंटरनेशनल में हम लोग कंट्री को भी स्टेट के जैसे इन्फ्लुएंसन करते हैं। तो स्टेट में सीएम हो गया, पीएम हो गया, इसको क्या करना चाहिए, कमांड जो लॉ को करेगा वो किसके हाथ में रहेगा, पीएम के हाथ में रहेगा। अथॉरिटी पीएम के हाथ में है, लेकिन पीएम को हेल्प करने के लिए बहुत से ऑर्गन लगेंगे और इसको रिकग्नाइज किया जाएगा। जैसे हमारे इंडिया में क्या होता है, कोई लॉ जब पार्लियामेंट में आता है तो पहले कोई लॉ बनाता है, कोई मिनिस्टर उस पर लॉ बनाता है, तो उसे हम लोग बेसिकली बिल्स कहते हैं। फिर बिल्स को जब रिकग्नाइजेशन करते हैं, उसको पहचानते हैं, फिर वो एक्ट में आता है। जैसे पहले स्कैब था, सिटीजन अमेंडमेंट बिल था, उसको रिकग्नाइज किया गया, उसके ऊपर से वहाँ पे पास करवाया गया, फिर पास करवाने के बाद उसको क्या किया गया, एक नया रूप दे दिया गया, जिसे हम लोग एक्ट कहते हैं। तो बिल एक्ट कैसे बनता है, जब दोनों हाउसेस में मेजोरिटीज होती है, तो ये बात यहाँ पे लागू होती है। तो इस ऑर्गन को कौन रिकॉग्नाइज करता है, सुप्रीम कोर्ट, पार्लियामेंट, दोनों हाउसेस, ट्रिब्यूनल्स कोर्ट और कैग। कैग भी कंट्रोलर ऑडिटर जनरल भी हो गया। इसके बाद से भी फाइनेंस जो फाइनेंस डिबेट भी देखते हैं वो भी इसी तरह कर सकते हैं। अब एक स्टेटमेंट भी बहुत ज़रूरी है, आएगा who said that, who believe that law existed even before the emergence of state. State जब क्रिएट भी नहीं हुआ था उससे पहले लॉ आ गए थे, ये बोला था रैम आर एम मैकलवेयर ने। आर एम मैकलवेयर का टेन्योर 1882 टू 1970, समझ में आ गया। नेक्स्ट चीज़ क्या होगी, अब सोर्सेस क्या होंगे, ऐसे बता ना, रोटी कपड़ा मकान हमारे जिंदगी जिंदा रहने के लिए, हमारी ज़िंदगी के लिए तीन चार सोर्सेस चाहिए। वैसे इनके सोर्स क्या है, एक है कस्टम, एक है रिलीजन, एक है साइंटिफिक कमेंट्रीज, एक है एडजुडिकेशन और एक है लेजिस्लेशन, और इसको इक्वलाइज करना है, ठीक है। अब इक्वलिटी मतलब हो गया इक्वलिटी, तो आपको इक्वलिटी पता है, आपको लेजिस्लेशन पता है, आपको बेसिकली कस्टम भी पता होगा, रिलीजन भी पता होगा, साइंटिफिक कमेंट्रीज और एडजुडिकेशंस क्या होता है मैं आगे बताऊंगा, कस्टम और रिलीजन भी आपको बताऊंगा। तो जब हम लोग लॉ के बिहाफ पे जब हम लोग सीधा कस्टम पे जाते हैं, so what the hell this custom is. Custom is रीत रिवाज। जो आप लोग बोलते हैं ना कि हम बहुत रीत रिवाज से रह रहे हैं, तो क्या हुआ कि पहले जब कॉन्स्टिट्यूशन नहीं आया था, अमेंडमेंट नहीं आया था, तो हम लोग अपनी सोसाइटी में रीत रिवाज के साथ रहते थे, कस्टम के हिसाब से रहते थे। उसकी बहन हमारी बहन हुई, ठीक है, पहले का ये नारा नहीं रहता था, ये हमारे रीत रिवाज थे, हमारी संस्कृति थी, ठीक है। तो सोशल लाइफ जो थी पहले कस्टम लॉ के हिसाब से चल रही थी, इसमें स्टेट का कोई इंटरफेरेंस नहीं था और स्टेट आया भी नहीं था, ठीक है। इसका लॉ एंड ऑर्डर स्टेट से मिला ही नहीं था, तो सोशल यूजेज में जो हमारी ज़िंदगी चल रही थी वो हमारी कस्टम के ऊपर चल रही थी, रीत रिवाज के ऊपर। यही कस्टम होता है। क्या होता है, जो कॉमन लॉ इंग्लैंड में आज भी है ना, वो कस्टम पे बेस्ड है, जिसको रिकॉग्नाइज किया जाता है लॉ कोर्ट से, जिसको हम लोग लॉ खुद वैलिड लॉ उसको बनाता है। लॉ कोर्ट्स में हमारा इंडिया हो गया, ब्रिटेन हो गया, अमेरिका हो गया, इन सब में क्या होता है, इन सब में लॉ कोर्ट्स होते हैं। लॉ को बनाने के लिए कोर्ट्स होता है, जुरिस्डिक्शन क्या करता है, इसको प्रिस्क्राइब करता है, इसको ड्राफ्ट करता है, इसको मेंटेन करता है। लेजिस्लेशन क्या करता है, इस चीज़ को बनाता है। तो हमारा इंडिया हो गया, ये हो गया। लेकिन एक कस्टम को ब्रिटिश ने फॉलो किया है, वो अभी भी उनके यहाँ रीति रिवाज चलती आ रही है, जिसे हम लोग ब्रिटिश मोनार्क कहते हैं। ब्रिटिश मोनार्क में क्या होता है बाबा, ब्रिटिश मोनार्क में एक घराने आते हैं। जैसे हमारे यहाँ रॉयल किंगडम्स होते थे, हमारे यहाँ घराने होते थे, ठीक है, कि हमारे इंडियन जो थिंग, जो हमारे इंडियन रूलर होते थे वो एक घराना होता था। मुग़ल हमारे इंडिया में आए तो उनका भी एक सिमिकेशंस रहा कि टर्किश इन्वेंशन हुआ, मुग़ल्स हुआ, ठीक है, मुगल्स आए, टर्किश आए, अफगानी आए, लोधी डायनेस्टी हुई। तो ये सब एक तरीके का क्या होता है, ये एक तरीके कस्टम लेके चले आते हैं। तो ब्रिटिश जो मोनार्क था वो एक टाइप का कस्टम है। तो मैं ब्रिटिश मोनार्क की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जब कस्टम की बात करता हूँ तो यहाँ पे कस्टम में क्या है, पहले उनके यहाँ पर सेवनटीन सेंचुरी में क्या होता था, सेवनटीन एटीन सेंचुरी में एनी होते थे। एनी के बाद उनके यहाँ George one two three four five six आने लगे। जॉर्ज के बाद विलियम्स आने लगे, विलियम बेंटिंक वेंटिंग विलियम आने लगे। विलियम के बाद विक्टोरिया आने लगी, विक्टोरिया आने लगा, ठीक है। विक्टोरिया के बाद एडवर्ड्स आए, एडवर्ड्स के बाद जॉर्ज आए, जॉर्ज के बाद एलिजाबेथ आए और एलिजाबेथ आज तक चल रहा है। ये जो कस्टम है इसे हम लोग रॉयल मोनार्की कहते हैं। रिलीजन क्या होता है, जो दूसरा पार्ट होता है सोर्स, जो लॉ का जो सोर्स होता है रिलीजन। रिलीजन में भी कुछ आउटस्टेप पर लॉ को प्रैक्टिस की जाती है। तो रिलीजन में क्या होता है, जब कस्टम और रिलीजन्स को हम लोग बना देते हैं तो इसके लिए हमको लॉ चाहिए कि हमारी रीत रिवाज को भी मेंटेन रखा जाए और हमारे रिलीजन को भी मेंटेन रखा जाए, तो वहाँ पे एक लॉ हो जाता है। मोड्स ऑफ वर्शिप के अलावा जो गुड डील होता है कस्टम से regulating social life. Social life में क्या हो रहा है, जो गुड, जो अच्छी चीज़ें हो रही हैं कस्टम में, कस्टम मतलब रीति में, जो रेगुलेट करता है सोशल लाइफ को, मोड ऑफ वर्शिप होता है, इसको हम लोग रिलीजन कह देते हैं। रिलीजन, रिलीजन केवल रिलीजन का, this is not a basic tenets of religion is that not modes of worship. केवल मोड्स ऑफ वर्शिप ही रिलीजन नहीं कहलाता है, उसके साथ साथ हमको गुड आइडियाज़ ऑफ कस्टम को भी जरूरी करते हैं जो हमारी सोशल लाइफ को रेगुलेट करते हैं, और दोनों चीज़ को जब मिलाते हैं तब रिलीजन बनता है। तो इसीलिए जो सोर्स ऑफ लॉ है रिलीजन का, वो लॉ के साथ जब इनबिल्ड होता है तो custom plus religion is equal to religion, religion के साथ साथ ये भी हो जाता है, ठीक है। अभी जैसा कि हमारे यहाँ गणेश चतुर्थी चल रही है, तो ये हमारा एक तरीके का रेगुलेशन है, हमारा रीति है, और मोड्स ऑफ वर्शिप जो हो गया हमारा रिवाज है, हमारे भगवान को कैसे पूजा करनी है, कैसे पूजा करनी, ये हमारे <coughs> सॉरी रिवाज है, जैसे कि मुहर्रम में भी होता है। सो हर धर्म में ये कस्टम और रिलीजन साथ में बैठ जाते हैं, जहाँ जहाँ केवल केवल वर्शिप की पूजा कैसे करनी है उसकी बात भी नहीं होती है, बल्कि ये भी करनी है कि कैसे अच्छे से हम लोग अपने रीति रिवाज को फॉलो करें, हमारी सोशल लाइफ में कैसे इन्वॉल्व करें, उससे हम लोग रिलीजन कहते हैं। समझ में आ गया? I think the thing gets clear. Let's move on to scientific commentators. Commentators में क्या होता है, जो कमेंटेटरीज होती है वो क्या होती है, जैसे कि किसी को कोई अडॉप्ट कर रहा है, जो सामने हो रहा है उसको क्या कर रहा है, उसको वो एक्सप्लेन कर रहा है, समझा रहा है। तो आजकल क्रिकेट मैच में क्या होता है, जो कमेंट्रीज होती हैं उसका बेसिकली इन्वॉल्वमेशन ये होता है कि क्या करो कि जो क्राउड हो रहा है उसको मेंटेन करने के लिए, ये जो टीवी पे क्राउड सुनाई नहीं देगा तो हम लोग जो हमारे साथ हो रहा है, जो लाइव टेलीकास्ट चल रहा है उसको वो कमेंटेटर्स कर रहे हैं, मतलब उसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि ये बाहर की बॉल जा रही है और ये L P W leg before हो गया, रिव्यू हो गया, इन्होंने रिव्यू लिया है एंड इनके ये इनके वो हो रहा है, इनके वो हो रहा है, तो ये सब कैमरे में कैप्चर होता है, तो वो लोग उसको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, एक तरीके से उसको नाउन्स डिबेट उस पर करते हैं, तो वो कमेंट्रीज हो गई। तो साइंटिफिक कमेंट्रीज क्या हो गई? अच्छा, साइंटिफिक कमेंट्रीज मतलब क्या होता है? एरिस्टोटल ने साइंटिफिक को पहले क्या किया, परटेन करवाया। साइंटिफिक से बोला गया कि दो चीज़ें होती है, एक नेचुरल होती है, एक साइंटिफिक होती है। तो साइंटिफिक मतलब ये होता है कि नेचुरल से हमें मतलब नहीं होता है। नेचुरल में क्या होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो साइंटिफिक से कभी आती नहीं हैं, लाइक ऑब्स्क्यूरेंटिज्म, जिसको हम लोग अंधेरावाद कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सच्चाई जो है आदमी तक पहुँच ही नहीं पाती है, कोई सच्चाई नहीं पहुँच पाती। डॉगमेटिज्म क्या होता है कि आदमी जो देखता है उस पर विश्वास करता है, जो उसके नॉर्म्स होते हैं, जो उसके ट्रस्ट होते हैं, जो उसकी बिलीफ्स होते हैं, उसी पे वो आगे काम करता है। आगे फंडामेंटलिज्म क्या होगा, जिसे हम लोग कट्टरवाद कहते हैं, जिसमें क्या होता है कि जो उनकी रिलीजन टेक्स्ट में लिखा है वही सही है। जैसे कि हम लोग एक नई डिफिनेशन देख रहे हैं जिहाद की, तो कुछ लोग इस पे क्या करते हैं, जैसे टेररिस्ट अटैक होता है तो वो कहते हैं कि अल्लाह का फरमान है, ये असली जिहाद है। और हमको ये, और जिहाद में बहुत अच्छी चीज़ें लिखी हैं, जिहाद में ये सब थोड़ी ना लिखा हुआ है, जिहाद में तो ये भी लिखा है ना कि औरतों बच्चों पर हाथ नहीं उठाना, लेकिन ये टेररिस्ट करते हैं, तो ये कट्टरपंथ हो गया, इनको फंडामेंटलिज्म कहते हैं। ऑर्थोडॉक्स हो गए, पूरी कट्टर विचारधारा के लोग ऑर्थोडॉक्स, जो एक पुराना ट्रेडिशन, क्लासिकल ट्रेडिशन को लेके चले आते हैं, उस चीज़ों को हमारे इंडिया में भी चलता था, कास्ट सिस्टम में भी होता था, जिसे अंबेडकर साहब ने एक नाउन्स डिबेट करके उसे हटा दिया। तो अब साइंस ऑफ पॉलिटिक्स को किसने बनाया? एरिस्टोटल ने। एरिस्टोटल को एक्चुअली में basic science, master of science of politics बोलते थे। इन्होंने बायोलॉजी के साथ साथ, मेडिकल के साथ साथ इन्होंने सब चीज़ में थेसिस दी और अलग अलग थेसिस दी। इनका बेसिकली जो डॉर्मेंट था, जो इनकी थेसिस थी वो डिस्कोर्सेस थी बायोलॉजी और मेडिकल पे ही, क्योंकि जो इनका पालन पोषण हुआ था, मैंने आपको पहले बताया था, वो किंग ऑफ मसिडोना, जिनको हम लोग अलेक्जेंडर वन कहते हैं। अलेक्जेंडर ग्रेट जो है वो थर्ड है और अलेक्जेंडर ग्रेट जो है वो एरिस्टोटल का स्टूडेंट है, लेकिन जो उसके बाबा थे अलेक्जेंडर के, जिसे हम लोग किंग ऑफ मैसिडोना या अलेक्जेंडर वन कहते हैं, वहाँ पे इनके पिताजी कोर्ट फिजिशियन थे। तो इनका जो लालन पोषण हुआ है, he was brought up in the immense and fragrance of medicine. ठीक है, मेडिसिन की फ्रेगनेंस में इनको वहाँ पे इनका जन्म हुआ है। जब ओडोर होता है, जो स्मेल होती है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था, इसीलिए साइंस ऑफ पॉलिटिक्स में आगे आया। बायोलॉजी में भी इन्होंने थीसिस दी। मैं आप आगे नीचे कमेंट करिएगा कि क्या मैं आपको एरिस्टोटल कल पढ़ा सकता हूँ या आज ही मैं वीडियो बना सकता हूँ अगर रिस्पॉन्सेज अच्छे आए। सो गाइस, सब्सक्रिप्शन बढ़े हैं काफ़ी, आज 87 सब्सक्रिप्शन हो गए हैं, सो थैंक्स फॉर that. और अब क्या करना है, आपने सब्सक्राइब एंड शेयर करना है बाबा, क्योंकि पेपर की डेट बहुत पास आ रही है और जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ आज। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एवोल्यूशन व्यूज़ में एवोल्यूशन हुआ, कम हो रहे हैं व्यूज़, कुछ भी हो रहा मुझसे उससे मतलब नहीं। अब अगर मुझे क्या करना है, आपकी हेल्प करनी है, 20 के बाद आप पेपर देके आइएगा तो मेरे पुराने वीडियोस देखिएगा, मुझे आप गाली भी दे सकते हैं अगर उसमें पेपर नहीं आया, और इसके बाद अगर पेपर आ गया तो मुझे आप पेटीएम भी कर सकते हैं। <laughs> So let's move on to scientific commentaries में थोड़ा सा वो मैंने बता दिया कि साइंस ऑफ पॉलिटिक्स और साइंटिफिक मतलब क्या हो गया, जैसे कि फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गई, मैथमेटिक्स हो गया, और नए नए ऑब्जर्वेशन आने लगे, जैसे कि लाइट है, फेनोमिना हो गया, फोटोसिंथेसिस हो गया, उसको कैसे सी वी रमन की भी डिक्लेरेशन आती है, सी वी रमन साहब ने भी कुछ इफेक्ट्स पे काम किए थे। तो वो सब क्या होता है, ये साइंस होती है। साइंस को हम लोग नेचुरलिटी से अलग बोलते हैं, हम लोग एक बिलीफ से, एक नेचुरल, एक रिलीजन टेनेट से अलग बोलते हैं। So guys let's move on to the further debate on scientific commentaries. तो होता क्या है, दो चीज़ें होती हैं, दो चीज़ अगर नहीं होंगी तो साइंटिफिक कमेंट्री कभी हो ही नहीं पाएगी लॉ पे, और शायद हो भी ना पाती। क्या होता है, एक होता है पब्लिकिस्ट, पब्लिकिस्ट और दूसरा होता है एमिनेंट जूरिस्ट। एमिनेंट जूरिस्ट मतलब क्या होता है, एमिनेंस मतलब होता है फेमस, जिसको कहते हैं हम लोग प्रसिद्ध, जूरिस्ट मतलब लॉयर, ठीक है, पब्लिसिस्ट मतलब पत्रकार, जो पत्रकार होते हैं। तो क्या होता है उस समय में जब लॉ का सोर्स को इन्वेस्टिगेशन किया गया, जब साइंटिफिक कमेंट्री का यूजेस हुआ, तो साइंटिफिक कमेंट्री क्यों आई, क्योंकि इनको एक इंटरप्रिटेशन करना था of the substance of law prevailing in different countries. Textual interpretation किया। इंटरप्रिटेशन मतलब होता है एक्सप्लेनेशन का, लिख के, और जो कॉन्टेक्चुअल और टेक्सचुअल इंटरप्रिटेशन होता है उसे हम लोग इंटरप्रिटेशन कहते हैं। तो जो पब्लिश, पब्लिसिस्ट थे और जो एमिनेंट जूरिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक, एक तरीका अपनाया कि हम अब इंटरप्रिटेशन करेंगे, अब हम एक्सप्लेनेशन करेंगे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने सब्सटेंस को इंटरप्रेट किया कि अब लॉ जो प्रिवेलिंग है डिफरेंट कंट्रीज में, कि बहुत से कंट्रीज में ये लॉ चल रहे हैं, हमारी कंट्रीज में भी ये लॉ लाने चाहिए और हर कंट्रीज को ये फॉलो करना चाहिए। तो जो इसको बढ़ावा दिया साइंटिफिक कमेंट्रीज को लॉ के पर्सपेक्शन में, वो पब्लिसिस्ट थे और एमिनेंट जूरिस्ट थे, मतलब कि जो फेमस जूरिस्ट थे उन्होंने इसको आगे बढ़ाया, एक्सप्लेनेशन किया, इंटरप्रिटेशन किया। ठीक है, अब टेक्सचुअल इंटरप्रिटेशन की हमने बात कर ली। अब एक वर्ड आता है सब्सटेंस ऑफ लॉ। तो यहाँ पे सब्सटेंस ऑफ लॉ जो मैंने यूज़ किया है, interpretation of substance of law. आप बोलोगे कि इसको एक्सप्लेन किया लेकिन इसको कैसे एक्सप्लेन किया और यह चीज़ क्या थी जो इसको एक्सप्लेन किया। बेसिकली ये क्या होता है, ये एक मटेरियल या नेसेसरी कंपोनेंट होता है जो मैटर ऑफ सब्सटेंस होते हैं हमारे यहाँ पे, जिससे जो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है लॉ को सस्टेन करने के लिए उसे हम लोग सब्सटेंस ऑफ लॉ कहते हैं, ठीक है। जैसे कि कोई भी जुरिस्डिक्शन हो गया, अथॉरिटी हो गई, कोर्ट हो गया, अपीलेट जुरिस्डिक्शन हो गया, ये सब एक सब्सटेंस ऑफ एलिमेंट है। तो इन्होंने कहा कि बहुत से कंट्रीज़ में क्या हो रहा है, लॉ को वॉक बनाया है, साइलेंट बनाया है, अनसर्टेन बनाया है। कुछ कंट्रीज़ में क्या हो रहा है कि प्ली, प्ली आ रही हैं, एफिडेविट्स बनते हैं और इंडिक्टमेंट्स बनते हैं। तो मैं इस चीज़ में बताना चाहूँगा, ये जो जो जिसने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है, जो बेसिकली जुडिशरी अडॉप्ट किया है, उसको पता चल जाएगा प्लिया क्या होता है। ये एक डॉक्यूमेंट्स या डकेट होता है, एक अपील होती है जिसे हम लोग दलील कहते हैं, ठीक है। ये ये हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में बहुत होती हैं, हाई कोर्ट में बहुत होती हैं और ट्रिब्यूनल कोर्ट में भी होती हैं, अपीलेट जुरिस्डिक्शन में ये चीज़ बहुत होती है। तो यहाँ पे एफिडेविट्स आए, इन्होंने बोला ना कि कुछ इंटरप्रिटेशन सब्सटेंस ऑफ लॉ, तो मैं सब्सटेंस ऑफ लॉ आपको बता रहा हूँ कि सब्सटेंस ऑफ लॉ होते कैसे हैं, जो हर जगह यूज हो रहे थे उस समय में। डकेट, एफिडेविट्स, इंडिसमेंट। इंडिसमेंट मतलब क्या होता है? इंडिक्स, इंडिक्टमेंट्स मतलब होता है चार्ज या ब्लर, जिसे हम लोग अभियोग और महाभियोग कहते हैं हिंदी में, आप लोग समझ जाओगे जब आप लोग पढ़ोगे। तो इसका इंडिक्टमेंट मतलब हो गया आईपीसी, ठीक है। इंडियन पीनल कोड जो होता है वो एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है। तो हम लोग आईपीसी के द्वारा क्या करते हैं, हम लोग इन पे अभियोग लाते हैं, महाभियोग लाते हैं, इनके ऊपर चार्ज लगाते हैं। बेसिकली जो इंडिक्टमेंट्स होता है वो किसी रूलिंग अथॉरिटी के साथ में होता है जिसने कुछ अपने टेन्योर में रखे गलत हुआ। हमारे पीवी नरसिम्हा राव जो थे उनके ऊपर इंडिक्टमेंट लगा था, जो आईपीसी में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट में हुआ था। इनके ऊपर सीबीआई बैठी थी, क्राइम ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जो इनको सीधे करप्शन के केस में इनको लिया गया था। तो जब तक ये पार में थे, जब तक ये थ्रोन में थे, तब तक कुछ नहीं हुआ, बट जब से थ्रोन से नीचे आए तो इनके ऊपर केस कर दिया गया। उस केस को कहते हैं PV Narasimha Rao versus state. वो केस बना और सीबीआई स्टेट की तरफ से लड़ रहा था, ये अकेले थे। तो ये चार्ज ब्लर अभियोग, तो ये इंडिक्टमेंट्स, ये एफिडेविट्स, ये प्लेया, ये तीनों चीज़ कहाँ यूज़ होती हैं? As a substance of law में। इसी चीज़ को वहाँ के पब्लिकिस्ट जो पत्रकार थे और जो फेमस जूरिस्ट थे, उन्होंने वहाँ पे कहा कि अब हमारी कंट्रीज़ में भी इस सब का यूज़ होना चाहिए। तो साइंटिफिक कमेंट्री में ये चीज़ आती है। सो I guess कि साइंटिफिक कमेंट्रीज आपको समझ में आ जाएगी। अब फिर वही बात, मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूँ भाई, रिपीट कर रहा हूँ कि जेएनयू का पेपर वैक्सीन बनाना है, उसके लिए एक तरीके का पेंडेमिक उन्होंने दे दिया है, जो थिंकर्स और ऑथर्स आते हैं और अननोन थिंकर्स आते हैं जिनका नाम हमने आज तक कभी सुना ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन-कौन से थिंकर्स थे जिसे हम लोग याद कर सकते हैं, जो एग्जाम में आ सकता है, लॉ बेसिकली पूछेंगे वो तो एडवर्ड कॉक 1552 से 1634, विलियम ब्लैकस्टोन 1723 से 1780 से मैंने यहाँ पे फैब लिखा है because he is my fave, इनकी मैंने बुक्स पढ़ी हुई हैं। तो इन्होंने एक बेसिकली चेक एंड बैलेंस दिया था जो एक कंपैरेटिव गवर्नमेंट का पार्ट है कि it is better than 10 guilty escape than one innocent suffer. मतलब है ये सही है कि दस जिन्होंने गुनाह किए हैं वो बच जाए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं हमें होगी, लेकिन अगर एक बेगुनाह आदमी फंस जाता है तो दिक्कत होगी। और इसको as a check and balances of Indian constitution में हमने अडॉप्ट किया है। तो विलियम ब्लैकस्टोन आपको अब याद हो जाएँगे। तो क्या हुआ, जो कंपैरेटिव गवर्नमेंट और लास्ट ईयर में आता था, अब होता क्या था, अब अपीलेट जुरिस्डिक्शन की बात हम लोग करते हैं अगर, और अगर हम लोग इस चेक एंड बैलेंसेस की बात करते हैं तो हमारे इंडिया के जो फोर्टी फर्स्ट सी जी आई रहते, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे राजेंद्र मल लोधा साहब, इन्होंने ये बात बोली थी कि जो विलियम ब्लैकस्टोन थे उसी के हिसाब से जो हमारे इंडिया का चेक एंड बैलेंस होता है वो यहाँ पे ड्राफ्ट होता है। आप भी देखोगे कि तुरंत इन्होंने बोला था राजेंद्र सर ने कि हम लोग क्या होता है कि when we see and when we face the criminal of the perfection first times in our life, then we the sense of immersion is that कि we know that he is a criminal. हमको पता है कि ये क्रिमिनल है, लेकिन हमारे पास चेक एंड बैलेंस है कि it is better than ten guilty escape than one innocent suffers. I think guess things get clear to you guys. आगे हम लोग बढ़ते हैं। जोसेफ स्टोरी की 1779 1745, ये भी याद कर लीजिएगा, और जेम्स केंट, ये भी याद कर लीजिएगा। ये दोनों लोग क्या थे, ये दोनों लोग थिंकर्स थे जो रिलेटेड थे साइंटिफिक कमेंट्रीज से। अब हम लोग नेक्स्ट ऑर्गन्स पे आते हैं, जो हमने नेक्स्ट स्पेयर्स बताया, जो हमने नेक्स्ट सोर्सेज बताया लॉ का, वो होता है जुडिशियल एडजुडिकेशन। एडजुडिकेशन मतलब क्या होता है, जस्टिस भी करना है और डिसीजन भी देना है हमको, जो हमारे supreme courts, high courts, tribunal courts, criminal law procedure के जज करते हैं। होता क्या है कि जो जुडिशियल डिसीजन होता है और जो वर्डिक्ट होता है उसको क्या करते हैं, उसको एकम्पनाइड करते हैं। एकम्पनाइड मतलब होता है जो चीज़ें साथ साथ चलती हैं। एक जुडिशियल डिसीजन भी चल रहा है, उधर हमको वर्डिक्ट भी सुनाना है, तो जो वर्डिक्ट्स होते हैं ये हिस्ट्री बन जाती है। तो क्या हुआ, इन्होंने एक्सप्लिकेशन कर दिया कुछ ऐसे प्रिंसिपल का जिसे हम लोग इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ कहते हैं, जो as a precedents for further decision. होता क्या है, जो इंटरप्रिटेशन, जो एक्सप्लेनेशन वो लोग उस टाइम पे करते हैं, जो डिसीजन आया और जो वर्डिक्ट्स आए, इसके बाद से भी उनको डिसीजन भी करना है, वर्डिक्ट भी देना है और उनको सुनवाई भी करनी है। तो ये सब जब होता है तो कुछ हिस्ट्री बन जाती है। जैसे Kesavananda Bharati versus state of Kerala के बीच में हुआ था। आप लोग इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अगर पढ़े होगे, अगर आप लोग बेसिक स्ट्रक्चर पढ़े होगे तो आपको पूरी तरीके से पता होगा कि आगे करना क्या है। ठीक है, basic structure of Indian constitution आप पढ़े होगे तो आपको एक एक चीज़ पता होगी कि केशवानंद भारती पे कौन सा केस हुआ था, स्टेट ऑफ केरला ने उनके ऊपर क्यों केस किया था और या केशवानंद भारती ने क्यों केस एडवॉर्ट कर दिया था। तो ये सब आप अगर पढ़े होगे तो आप अच्छे से रिकॉल कर लोगे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। ये चीज़ जो होती है ये एडजुडिकेशन होता है, मतलब ये होता है कि हमको आगे इसको एज अ एग्जाम्पल के लिए सेव कर देना है। केशवानंद भारती के अलावा कोई भी बेसिक स्ट्रक्चर में बोले कि हमारी ज़मीनें सब हमारी ज़मीनें हैं, सब ये मंदिर की ट्रस्ट की ज़मीनें हैं, मजरिकेशंस हैं, तो कोर्ट का फैसला जो आना होगा वो सीधा ट्रेस करेंगे। जो मैंने था हिस्टोरिकल रूट्स को भी हमने बताया था कि साइंटिफिक कमेंट्री में, तो वो वहाँ से सीधा ट्रेस कर लेंगे। इसको हम लोग एडजुडिकेशंस कहते हैं, जो आगे के लिए एक एग्जाम्पल होना चाहिए। ऐसा सुनवाई करिए कि आगे एग्जाम्पल हो जाए और जो आदमी ये चीज़ प्रिडिक्ट करे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के सामने, उसको हम लोग इसी को एग्जाम्पल को ट्रेस कर सकते हैं। इसको हम लोग एडजुडिकेशंस कहते हैं। अब होता क्या है, जो इंग्लैंड की कोर्ट्स होती हैं, जो सुप्रीम कोर्ट इंग्लैंड की होती है, जो अमेरिका की होती है, जो इंडिया की होती हैं, वो केस इन पॉइंट रखती हैं। केस इन पॉइंट का मतलब सीधा एडजुडिकेशन, जस्टिस करना है, डिसीजन करना है, वर्डिक्ट करना है, एक साथ दोनों चलाना है और इसको एक तरीके से सिक्योर करके बाद में एज अ एग्जांपल सेट करना है इनके चेक एंड बैलेंस पे, इनके ड्रॉट पे। तो समझ में आया मैं क्या बोल रहा था। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब हम लोगों के पास दो चीज़ बची, एक बच गया स्फेयर ऑफ लॉ, एक हो गई सुप्रीमेसी ऑफ लॉ। ठीक है, मैं थोड़ा धीमे बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। लॉ क्या होता है बाबा और मॉरलिटी क्या होती है। अब जो स्फेयर ऑफ लॉ होता है, स्फेयर मतलब सीधा होता है कि इनका एरिया, किस किस एरिया में इसको काम करना है और किस किस एरिया में इसको हमको एज अ एग्जांपल लेना है। तो स्फेयर ऑफ लॉ में पहली चीज़ आती है लॉ एंड मोरालिटी। लॉ क्या होता है, मोरालिटी क्या होती है, मैं आपको बताता हूँ। होता क्या है, जो एक प्रिस्क्राइब प्रोसीजर डिसीजन होता है, हम लोग प्रिस्क्राइब मतलब ये होता है जो निर्धारित, जो एक निर्धारित प्रोसीजर टर्म होता है वो क्या करता है, प्रॉपरली इनएक्टेड होता है और रिकग्नाइज होता है। हम लोगों को वैसे मैं पहले आपको बताया कि पहले क्या होता है, कोई बिल को ये लोग रिकॉग्नाइज और इनएक्ट करने के लिए कहाँ ले जाते हैं, पार्लियामेंट में ले जाते हैं। दोनों हाउसेस में इसकी मेजॉरिटी चाहिए, इसको पास करना होता है और ये जब पास हो जाता है तो वो लॉ जो होता है, वो बिल जो होता है, वो एक एक्ट बन जाता है। लाइक कैब, जो हमारा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल था वो पहले बिल था, जब उसको इनएक्ट को रिकॉग्नाइज किया गया दोनों हाउसेस में, तब वो क्या हो गया, सी ए ए हो गया, मतलब कि सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो गया, उसको हमने सी ए ए कह दिया। ठीक है, तो यहाँ पे टेक्निकली हम इस तरीके से इसको बता सकते हैं कि लॉ एंड मोरालिटी में डिफरेंस होता है। टेक्निकली हम इसको डिफिनेशन ऐसे डिफाइन कर सकते हैं इंडिया का एग्जांपल लेके। ठीक है, अब मोरालिटी क्या होती है, मोरालिटी ये होती है कि जो बिल बना है, जो एक्ट बना है, उसको क्या होना चाहिए, उसको सही होना चाहिए और उसका जस्टिस होना चाहिए, सबको न्याय मिलना चाहिए। तो आपने देखा सी ए ए आया या अभी जो फार्मर मूवमेंट करंट में चल रहा है, करंट का बहुत अच्छा पर्सपेक्टिव है, उसमें जो जो रिकग्निशन हुए हैं उससे क्या हुआ, उससे कुछ लोगों को बहुत दिक्कत हुई। उन्होंने बोला कि ये मोरलिटी है ही नहीं, ना इसमें राइटनेस है ना इसमें जस्टिस है। ठीक है, समझ में आया, ये चीज़ मोरलिटी होती है। थर्ड क्या होता है, आइडियली हम लोग जब लॉ एंड मोरलिटी के साथ में बात करते हैं तो आइडियली क्या होता है, जो लॉ को प्रैक्टिस करना है तो इसमें दो चीज़ अलग रखनी है। एक करना है लॉ अपना काम करेगा, मोरलिटी अपनी काम करेगी। जब सी ए ए बन गया, फार्मर्स मूवमेंट हो गया, When they enacted the farmers movement act और फार्मर रिकग्नाइजेशन बिल और एग्रीकल्चर रिकग्नाइजेशन बिल जो था, और हम लोग रीजन अमेंडमेंट एक्ट की बात कर सकते हैं, बिल की बात कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट ने सीधा ये बोला कि जिसको विरोध करना है, जिसको चिल्लाना है चिल्लाओ, मेजोरिटी हमारे हाथ में है, हम इसको बिल को आज पास करवा देंगे। अब क्या करना है, अगर आपकी मॉरलिटी पे क्वेश्चन आ रहा है, जिनके पास कोई मॉरल डॉर्मेंट है ही नहीं, जिन्होंने आज तक कभी मॉरलिटी कोई काम भी नहीं किया है, वो भी वहाँ पे बेसिकली जो अपोजिशन होते हैं बेसिकली वो भी वहाँ पे चिल्लाते हैं कि नहीं नहीं ये मॉरलिटी के खिलाफ है। तो सरकार ने कहा हम लोग क्या करेंगे, लॉ हम प्रैक्टिस करेंगे, मॉरलिटी आप बनाए रखिए, नहीं बनाना है तो लॉ तो बनता रहेगा, मॉरलिटी आपके ऊपर है। तो ये दोनों अगर एब्सेंस होते हैं तो इनका एक वेरिफिकेशन होता है, अगर राइट सही है, अगर सी ए बी सही है, सी ए ए सही है, तो हमको लॉ बनाने दीजिए, आप मॉरलिटी को मेंटेन करके रखिए। तो ये दो चीज़ें जो होती हैं ये सीधा डिस्टिंग्विश कर देती हैं आइडियली को। तो हमने तीन चीज़ बता दिया, एक आइडियली बता दिया, मॉरलिटी बता दिया, आपको टेक्निकली बता दिया कि लॉ एंड मॉरलिटी कैसे एक दूसरे के इंडेक्स में होती है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं जो आपको याद हो जाएगा, जो आपका सिलेबस का एग्जाम्पल है, जिसे हम लोग इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट कहते हैं। टेक्निकली 20 फरवरी 1945 को ब्रिटिश के पीएम जो थे sir Clement Attlee declared that the British rule in India would end by June 30 1948। Power जो होगी will be subjugation to in the hearts of the Indian hands. तो इसमें मोरलिटी आ गई। अब लोगों ने इनसे मोरलिटी के साथ सामना किया कि भैया अब क्या होगा, अब हम मोरलिटी के साथ सामना कर सकते हैं। अगर अब हम कह सकते हैं कि इन्होंने हमारे हाथ में दे दिया, अब हमारा मॉरल इशू होगा, हमको इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन इनैक्ट करना है। अंबेडकर जी को इन्होंने बोला कि आप कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए कुछ करिए, ठीक है। तो ये मॉरलिटी हो गई, टेक्निकली डिसीजन हो गया, मॉरलिटी मतलब कि इंडिया के हाथ में पावर आ गई, ये मॉरलिटी हो गया। लेकिन अब इस मॉरलिटी को परफॉर्म किया, मैंने कहा ना जब लॉ एंड मॉरलिटी साथ में आ जाती है तो दोनों में बवाल तो होगा ही। इंडिया की मॉरलिटी कुछ और थी और जो मुस्लिम लीग थी उसकी मॉरलिटी कुछ और थी। लीग, मुस्लिम लीग ने क्या किया कि ये अनाउंसमेंट हमको अच्छा नहीं, इसको इन्होंने रिफ्लेक्ट कर दिया, इसने इसको हटा दिया, ठीक है। लेकिन हुआ क्या कि अब आइडियली क्या हुआ, इनकी मॉरलिटी कहाँ पे बेस फ्लेम हुई, इनकी मॉरलिटी हुई जब अगस्त ऑफर 1940 में आया, जब क्रिप्स ये लेके आए इंडिया में कि we have only one copy of constitution, whether India can adopt it, whether Pakistan can adopt it, हम लोग दोनों के लिए अलग-अलग कोई कॉपी कॉन्स्टिट्यूशन की नहीं बना सकते। तो इनकी मॉरलिटी पे इन्होंने क्वेश्चन बना के बेसिकली क्या हुआ, ये अनाउंसमेंट हो गया, इंडिया का पार्टीशन हो गया, ये आइडियली हो गया कि हम लॉ को देख रहे हैं, आप अपनी मॉरलिटी लेके जेब में लेके पाकिस्तान जाओ। यहाँ से क्या हुआ, पाकिस्तान का अभी भी कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बन पाया। तो ये होता है law and morality. I think the thing gets clear to you. आगे हम लोग बढ़ते हैं। अभी हम लोगों को दो चीज़ों में डिफरेंस बताना है। एक पहली चीज़ होती है जिसको हम लोग बोलते हैं लीगल ऑब्लिगेशंस, और सेकंड चीज़ जो होती है उसको हम लोग बोलते हैं मॉरल ऑब्लिगेशंस। तो होता क्या है भाई, लीगल ऑब्लिगेशंस क्या होता है? लीगल ऑब्लिगेशंस मतलब होता है जो चीज़ें कानूनी हों, जो लॉ के दायरे में करते हैं, उसे हम लोग लीगल ऑब्लिगेशंस कहते हैं, जिसे हम लोग ऑब्लिगेशन को हम लोग बेसिकली कहते हैं दायित्व। In Hindi we said Terminology we can pertain obligation as दायित्व और, और लीगल हो गया जो लॉ जिसमें आया हो। सेकंड चीज़ होता है मॉरल ऑब्लिगेशन, इसमें होता है नैतिक दायित्व क्या होता है। तो इसका एग्जाम्पल आया कि जैसे कोई फैक्ट्री वर्कर है, ठीक है, फैक्ट्री वर्कर पूरी तरीके से अपने आप को इनैक्ट किया है किसमें, मॉरल ऑब्लिगेशंस में, जो ट्रेड यूनियन के साथ उसकी नैतिक जिम्मेदारी है कि हम ट्रेड यूनियन जो करेगा हम वो करेंगे, इनका मॉरल ऑब्लिगेशंस है। होता नहीं है कि एक किसी टैक्सी वाले को आप कंटाप कर दो, मार दो, हिट कर दो उसे, तो वो प्रशासन में क्या होगा, वो स्ट्राइक कर देंगे और जितने भी टैक्सी वाले हैं वो गाड़ी चला ही नहीं सकते, वो ऑटो टेंपो किसी का यूज़ कर ही नहीं सकते। तो this is what, this is a trade union of the moral obligation. उनके ट्रेड में यूनियन बहुत है, यूनिटी बहुत है, तो वो स्ट्राइक कर देंगे, जो कि एक लीगली बैंड है। अब क्या हुआ, अब जो फैक्ट्री वर्कर है उसके साथ दिक्कत आ गई, वो अगर मॉरल ऑब्लिगेशन में जाता है तो उसका लीगल ऑब्लिगेशन ख़राब हो जाएगा। लीगल ऑब्लिगेशन क्या कहता है कि जो स्ट्राइक होनी चाहिए उसको लीगली बैंड है, आप ये कर नहीं सकते हो। अगर ये मॉरल ऑब्लिगेशन पे जाएगा तो लीगल ऑब्लिगेशन से हाथ धो देगा, अगर ये लीगल ऑब्लिगेशन में जाएगा तो मॉरल से हाथ धो देगा। तो इसमें क्या हो गया, ये अगेंस्ट लॉ हो जाएगा, बट इसको जाना है मॉरल ऑब्लिगेशन पे। तो अगर लीगल ऑब्लिगेशन और मॉरल ऑब्लिगेशन साथ साथ में नहीं चलते हैं तो यहाँ पे लॉ खराब है, लॉ का कोई काम नहीं है। तो यहाँ पे मैंने लीगल ऑब्लिगेशन मॉरल ऑब्लिगेशन की बात की। होता क्या है, एक ये स्टेटमेंट जो मैं बता रहा हूँ थिंकर्स वाला, ये भी इंपॉर्टेंट बहुत है। बेंजामिन डिसराइली ने एक स्टेटमेंट दिया था जिनका टेन्योर 1804 से 1881 था। उन्होंने बोला कि when man are pure, जब आदमी शुद्ध है, लॉज आर यूजलेस, लॉ कोई काम की नहीं है, but when man are corrupt laws are broken. ठीक है, समझ गए हो ना कि जब आदमी अगर शुद्ध है, प्योर है, तो लॉ से कोई मतलब नहीं, क्योंकि वो पहले से ही नेचुरल लॉ में है। बट अगर आदमी करप्ट है तो क्या होगा, समझ लो कि लॉज जो हैं वो टूट चुके हैं। तो ये स्टेटमेंट बेंजामिन डिसराइली का था 1804 1881 इसका ट्रांसलेशन था, ये इसको याद रखिएगा। लॉ एंड लिबर्टी क्या होती है, ये थर्ड स्पेयर से सेकंड स्पेयर है इसका, सेकंड सोर्स है लॉ का, law and liberty. Law and morality बताया, लॉ एंड लिबर्टी बताया। तो लॉ एंड लिबर्टी क्या होती है, देखिए लिबर्टी क्या होती है, लिबर्टी ऐसी होती चीज़ होती है जहाँ पे कोई रिस्ट्रेन नहीं होना चाहिए, एक ऐसी फ्रीडम जिसमें कोई रोकथाम नहीं होना चाहिए, वो रिस्ट्रेन नहीं होना चाहिए। The freedom which comes in the absence of restrain is known as liberty. Okay, जैसे कि कोई ए हस्बैंड है, बी वाइफ है, बी को शॉपिंग करनी है, ए मना कर रहा है कि आपको यहाँ से कुछ नहीं करना है, आप शॉपिंग नहीं कर सकते, लेकिन ये कह रहे हैं कि हमको शॉपिंग करना है क्योंकि हमारे पास सी है, सी मतलब हमारी लिबर्टी है कि हम कर सकते हैं, आप हमें नहीं रोक सकते हो। तो इसी चीज़ को लॉ को पलटेन किया गया उस समय पे। तो जब इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेसिकली अरिस्टोटल को फॉलो किया। अरिस्टोटल ने एक लॉ बनाया कि जो अरिस्टोटल का नोशन ऑफ पॉलिटिक्स था, जो बेसिकली बिलीफ था या कॉन्सेप्ट ऑफ पॉलिटिक्स का, अरिस्टोटल ने ये बोला था not only concern with the duties of citizens only, it also comprehends to all type of social relation with authority. Social relation हमारा जो सामाजिक में जो हमारा व्यवहार है, जो हमारी फैमिली है, उसे हम लोग एक बार सोशल रिलेशन कहते हैं, इसी को सोशोलॉजी कहते हैं। जैसे कि हस्बैंड का कंट्रोल वाइफ पे होना चाहिए, फादर का कंट्रोल सन पे होना चाहिए। ऐसा थोड़ी ना है कि आप कुछ गलत काम कर रहे हो आपके पापा रोकेंगे नहीं, आप गलत काम करते पकड़ेगा तो आपने कहते हैं कि मेरी लिबर्टी मेरी फ्रीडम है, तो ऐसा थोड़ी ना होता है। इसमें कुछ लॉ बनते हैं, अथॉरिटी बनती है। तो उस समय के थिंकर्स ने लॉ एंड लिबर्टी को परटेन करने के लिए लॉ को लिबर्टी में ऐड कर दिया और अरिस्टोटल का एक नोशन जोड़ लिया। अब ये शॉपिंग नहीं कर सकती हैं क्योंकि इनके हस्बैंड की कुछ ना कुछ लाइबिलिटीज़ इनके ऊपर हैं, ठीक है, कि not only concern with duties of citizen also compare with all type of social relation की अथॉरिटी इनके ऊपर है। अब कुछ हस्बैंड्स की बात अलग है, कुछ हस्बैंड्स होते हैं जो प्राइवेट जॉब में होते हैं, उनकी वाइफ बेसिकली गवर्नमेंट जॉब में होती है, तो उनके पास तो कोई औकात नहीं है ना। <laughs> यहाँ पे लिबर्टी एक इकोनॉमिक प्रेफरेंस में आ गई। ठीक गाइस, समझ गए आप कि हम लोग लिबर्टी को तभी रोक सकते हैं जो ये कहता है हमको रिस्ट्रेन ना करो, लेकिन इसको रिस्ट्रेन हम कर सकते हैं। कैसे? जब हम लॉ यूज़ कर देते हैं। वही आजकल चल रहा है कि कुछ लिबर्टीज़ को करना ही नहीं है, उसमें लिए लॉज हैं। बेसिकली जब आप लोग मिल्स को पढ़ते हो, बेंथम को पढ़ते हो, जब यूटिलिटी प्रिंसिपल्स पढ़ते हो या इमनुअल कांत पढ़ते हो, तो आप लोग निगेटिव लिबर्टी को स्ट्रेन करते हो, पॉजिटिव लिबर्टी को स्ट्रेन करते हो। तो आप ये देखते हो कि इन्होंने कहा था कि जो निगेटिव लिबर्टी होती है उसमें फिजिकल रिस्ट्रेन को फिजिकल बैरियर करो कि काम करवाना ही करवाना, चाहे तुम मार दो, हाथ पैर चला दो, उससे हम लोग फिजिकल बैरियर कहते हैं, उससे भी हम रोक सकते हैं। लेकिन क्या हुआ, जब ये होता है तो यहाँ पे लॉ का फ्रेगरेंस जीरो होता है, लॉ यहाँ पे होता नहीं है। फिर से डी डी रफेल आ गए जो कि एक बहुत अच्छे थिंकर्स थे, उनकी बुक थी प्रॉब्लम ऑफ पॉलिटिकल फिलोसफी जो उन्होंने 1976 में लिखी थी। उन्होंने बोला कि लॉ जो है वो लिबर्टी को क्या कर सकता है, रेस्ट्रिक्ट कर सकता है। अगर हम लॉ का इंट्रोडक्शन कर दें तो लिबर्टी वहाँ से हट जाएगी। तो इन्होंने कहा, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने चार पाँच चीज़ें दी, एक क्राइम दिया, एक सिविल डिस्प्यूट्स दिया, एक इकोनॉमिक कंट्रोल दिया, एक प्रोविज़न ऑफ सोशल वेलफेयर दिया। इन पांच चीज़ों से इन्होंने कहा कि अब ये पांच चीज़ों में लॉ जो होगा वो लिबर्टी को ख़त्म कर देगा। तो क्या होता है, क्राइम की जब हम लोग बात करते हैं तो हम लोग ये बोलते हैं those acts of individuals which are deemed to be threat to the liberty and safety to other individuals or their own safety are declared offense under law punishment prescribed. होता क्या है, मतलब ये है कि कुछ आदमी कहते हैं कि हमारे साथ बुरा हुआ है तो हम बुरा कर सकते हैं। जब हमारे लिबर्टी पे थ्रेट आता है या हमारी सेफ्टी पे थ्रेट आता है या किसी हमारे खास की सेफ्टी पे थ्रेट आता है तो हम हथियार उठा सकते हैं। लेकिन लॉ में, कानून में इसे पनिशमेंट प्रिस्क्राइब की गई है, इसको एक पनिशमेंट निर्णय की गई है कि अगर आप किसी का मर्डर करते हो तो आप पनिशमेंट में हो, आप चाहे जिस हालात में क्यों हो, सज़ा आप पे बनती है। अगर आप गिल्टी फील हुए तो आपको पनिशमेंट मिलेगा, पक्का मिलेगा, भले ही आपने किसी ने क्या किया। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल क्या है ना, सबसे बड़ा एग्जांपल इसमें हमारे इंडिया के प्रोसिक्यूशन से भी होता है, ठीक है। जो हम लोग इंडिया में देखते हैं ना कि होता क्या है, लोग अपना वेब सीरीज़ में कुछ ज़्यादा ही होता है, आप लोग देखते होंगे कि अपना बदला लेने के लिए लोग गुंडे बन जाते हैं, ठीक है। किसी ने उनके पापा की बेइज्जती कर दी, पापा को मार दिया, तो उस आदमी ने उसको मार दिया, तो ये सोचते हैं कि ये हमारी लिबर्टी है। लेकिन एक क्राइम इसको नाम दे दिया डी डी राफेल ने, और जो आज कंट्रीज़ भी क्या करती हैं उसको क्राइम ही बोलती हैं। तो वो बोलती हैं कि भाई वो क्राइम है तो क्राइम है, चाहे आपने अपने बदले के लिए किया हो या आपने किसी के लिए भावना से भी किया हो। ये दिक्कत, ये चीज़ जो होती है, ये ही चीज़ जो होती है, इसको हम लोग क्राइम में बोलते हैं। अच्छा, सिविल डिस्प्यूट्स में कौन सा लॉ कर सकते हैं? सिविल डिस्प्यूट्स में जब मैं पढ़ता हूँ तो मुझे योगी जी की बात याद आती है जो सीधा एरिस्टोटल से मैच करती है। होता क्या है, एरिस्टोटल ने क्या दिया, रिट्रीब्यूटिव जस्टिस दिया, उससे हम लोग रेक्टिफैक्टरी भी कहते हैं, कम्यूटेटिव भी कहते हैं। तो ये बेसिकली कंसर्न होता है जजेस से। तो एरिस्टोटल ने ये बोला था कि कहीं पे भी कोई बवाल हो, कोई भी सिविल डिस्प्यूट्स हो, कोई भी सिविल राइट्स हो, वहाँ पे punishment and payment of damages का पूरा पूरा लॉ बनेगा, जहाँ पे फुल रिस्टोरेशन ऑफ लॉसेस, कोई भी गवर्नमेंट की, कोई भी गवर्नमेंट के एक्सेसरीज का अगर लॉस हुआ है तो उससे वसूला जाएगा। योगी जी ने क्या किया, यूपी में कहा कि ये सीएए और कैब वाले जो विरोध कर रहे हैं हमारे यूपी में आके देखें। उन्होंने क्या किया, ड्रोन से उन्होंने मोटराइज करवा दिया और ही inbuilt all of the photograph within the like as stications in front of their houses, in front of their mohallas and colonies जिसे हम लोग कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि हम इनकी फ़ोटो लगा देते, पूरा रिस्टोरेशन होगा लॉस का, जितना भी लॉस ये लोग उस समय अगर राइट्स में करेंगे। सो गाइस, अब आपका बेसिकली दो पेज बाकी है, ठीक है, मैं आपको इसे कल वीडियो में बताऊंगा। और मैं बेसिकली कल मेरी वीडियो इलाजमेंट होगी, तो आप लोग कमेंट में कह सकते हैं कि मैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैंने अपनी वीडियो में सब्सटीट्यूशन एलिमिनेशन में बनाया है, तो मैं कौन सी वीडियो और बना सकता हूँ, आज कमेंट कर दीजिएगा। तो आज रात में ही मैं रिस्पॉन्सेज अगर अच्छे आए भाई, जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, अगर ये रात में ही अगर इसमें कम से कम 200 से या प्लस व्यूज़ पहुंच गए तो मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको एरिस्टोटल पे बनाऊंगा, एरिस्टोटल, प्लेटो, मैकियावेली, जो पिछली बार नहीं आए थे वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। So thank you so much guys, best of luck for your examinations. Time आपके पास है अभी भी, 4-5 दिन भी होते हैं, आज भी बेसिकली पाँचवा दिन ख़त्म हो गया, अब 4 दिन बचे हैं। क्या होगा मैं आपको कल बताऊंगा। व्यूज़, लाइक, सब्सक्रिप्शन जरूरी है गाइस। Thank you.